ठीकरी ने हुआ दाल्टिक्ड का चौका बंट भंडारा 25 गाउं से आए 30,000 भक्त दत जैन्ती पर होगा अनुष्ठान नगर में दत जैन्ती के अफसर पर दाल्टिक्ड का चौका बंट भंडारा हुआ एवं नगर में जगे जगे श्री दत भगवान की पूजा अर्चना कर अनुष्ठान संपन हुए जै भूले की अश्रम समिती द्वारा विगत साथ वर्षों से दत जैन्ती के वसर पर ठीकरी नगर में दाल्टिक्ड का बंडारा किया जाता है जिसमें आसपास के क्षेतर घटकुवा उमर्दा भगवान पूरा सिग्वाल अजरॉली जर्वाह म मार्दर्शन में प्रतिवर्ष भंडारा होता है जिसमें 30 कुंटल गेहूं का अटा 1.5 कुंटल देसी घी 5 कुंटल देसी तवर की दाल 1.5 कुंटल मूमफली का तेल का उपयोग कर मोटी रोटी यानी टिक्कर बनाया जाता है दाल टिक्कर को बनाने के रिए बड़े तवे उपयोग में ले जाते हैं वस सभी भोजन प्रसादी लकडी की भटियों पे बना इजाती है एवं इस भंडारे के लिए विशेश रूप से बढ़वा अगे 45 कारीगर बुलाए गए है भंडारे में 35,000 स्क्वाय फीग पांडाल लगाया गया है आश्रम समिती के सद सदस्यों ने बताया कि भंडारा सुबह 8 पजे प्रारंब हुआ वशाम 5 पजे तक चलेगा भोजन प्रसादी बनाने के लिए 4000 स्क्वाय फिट का चौका बनाया गया है आश्रम सदस्यों द्वारा पिछले एक माह से आसपास के सभी 25 से 30 गाउं में घर घर जाकर इस भंडा सदस्यों द्वारे में भोजन करते हैं इसलिए इसे चोकाबंध भंडारा कहते हैं जे भोल कि आश्रम समिती के धरमेंदर गुपता ने बताया कि सद्गुरु पर्मानन्द महराज का आश्रम बढ़वा के पास महता खेडी ग्राम में है सद्गुरु पर्मानन्द महराज अपने गुरु पर्म पूज भुरानन्द जी महराज की सेवा में आश्रम में ही रहते थे सद्गुरु भुरानन्द बाबा की आद में प्रतिवश ठीक्री में भंडारा होता है इस भंडारे की सा वीक्रती 2012 में पर्मनंद बाबा ने दी थी आम तोर पर भंडारे में पूढ़ी ने युक्तिव सबजी बनाई जाती है लेकिन ठीकरी का चौका बन भंडारा अपने आप में निराला है यहां पर भक्तों को भोजन प्रसादी में डाल टिकर की प्रसादी बरोसी जाती है भंडारे में बाहर से संत शामिल हुए महताखेडी से अच्युत यनंद महराज व अरविंद दादा दे पालपूर से मोविन सरकार शैंपुरा से त्यागी महाराज से इंदवा से गोविंद महराज विमलेश्वर से बरफानी बाबा कट्छोरा से भिखारितास महराजादी सं का सम्मान किया गया वह वस्त्र भेंट कर विदाई दी गई भंडारा शाम साथ पजी तक चलता रहा